Hello everyone, I am Shreya. Welcome to adda247 school. Guys, today we are going to discuss our new chapter that is thermodynamics. प्यारे बच्चे, thermodynamics class 11th का चैप्टर नंबर 6 है, जिसमें कि हम लोग thermodynamics से रिलेटेड कुछ थ्योरी पढ़ेंगे, जिसमें कुछ डेरिवेशंस होंगे और कुछ टर्म्स होंगे। तो बच्चे चलिए देख लेते हैं कि इस पूरे चैप्टर में वो कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जो हम कवर करने वाले हैं और वो पर्टिकुलर कौन सा टॉपिक होगा जो हम आज कवर करेंगे। प्यारे बच्चे, अगर चैप्टर की तरफ देखा जाए तो एनसीईआरटी के हिसाब से हम लोग thermodynamics term, type of system and state of system को डिस्कस करेंगे, एप्लीकेशन को डिस्कस करेंगे, कैलोरीमेट्री एंड रिएक्शन इंथैल्पीज के बारे में पढ़ेंगे, साथ में enthalpies for different type of reactions पढ़ेंगे। लास्टली हम लोग spontaneity and Gibbs change and equilibrium को पढ़ेंगे। बच्चे, जब ये सारा आपका कंसेप्ट डिस्कस हो जाएगा उसके बाद हम लोग एनसीईआरटी के क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करेंगे। तो चलिए बच्चे, अब बिना टाइम को बर्बाद किए हुए हम लोग चलते हैं लेक्चर नंबर 1 की तरफ, जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं thermodynamics term, type of system and state of system. सबसे पहले thermodynamics होता क्या है, हमेशा ध्यान रखिएगा, thermodynamics एनर्जी चेंज और एनर्जी ट्रांसफर का स्टडी करता है। यानी कि किस पाथ से हो रही है इससे दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ आपकी एनर्जी में या फिर सिस्टम में क्या चेंज आ रहा है उसको अगर स्टडी कोई केमिस्ट्री कर रहा है या फिर कोई साइंस कर रहा है तो वो है आपका thermodynamics. बच्चे, thermodynamics हम फिजिक्स में भी पढ़ते हैं, केमिस्ट्री में भी पढ़ते हैं, क्योंकि ये एक कॉमन टॉपिक है जो कि आपके दोनों पार्ट्स में आता है। केमिस्ट्री में हम लोग सिर्फ जो बात करते हैं वो एनर्जी चेंज, एनर्जी ट्रांसफर की करते हैं, जबकि फिजिक्स में हम थोड़ी सी मैकेनिकल बात भी कर लेते हैं। नेक्स्ट है आपका टाइप ऑफ सिस्टम। सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए सिस्टम होता क्या है। बच्चे, किसी भी सैंपल पर सराउंडिंग में रखा कोई सैंपल जिसमें चेंज को हम लोग नोटिस कर रहे हैं या फिर जिसमें होने वाले चेंजेस में आ, का ब्यौरा निकाल रहे हैं, उसे हम सिस्टम कहते हैं। या फिर एक दूसरे तरीके से आप इसे बोल सकते हो कि सराउंडिंग में रखा कोई ऐसा सैंपल जिसमें आप डिफरेंट डिफरेंट चेंजेस का इफेक्ट देख पा रहे हो और उस इफेक्ट की वजह से उस सिस्टम में होने वाले इफेक्ट को आप रिकॉग्नाइज कर रहे हो, तो उसे हम कहते हैं सिस्टम। नेक्स्ट है स्टेट ऑफ सिस्टम। सिस्टम की स्टेट क्या होती है? मान लो कोई आपका सैंपल है और उसका उस सैंपल का इनिशियल में जो वॉल्यूम है V1 है, प्रेशर है P1 है। एक टाइम के बाद कुछ चेंजेस के बाद, आफ्टर चेंजेस क्या हुआ, इसका वॉल्यूम हो गया V2, प्रेशर हो गया P2, टेम्परेचर T1 है तो हो गया T2। तो ये क्या हुआ, ये एक स्टेट हुई जो आपकी स्टेट 1 से स्टेट 2 में जा रही है। यानी इनिशियल स्टेट से फाइनल स्टेट के बीच में होने वाले चेंज को हम कहते हैं सिस्टम की स्टेट, यानी स्टेट ऑफ सिस्टम।
अब स्टेट ऑफ सिस्टम भी आपके कुछ डिपेंडेंसी पर डिपेंड करते हैं। एक होता है पाथ डिपेंडेंट जिसे हम पाथ फंक्शन कहते हैं, एक होता है स्टेट डिपेंडेंट जिसे हम स्टेट फंक्शन कहते हैं। तो बच्चे ये दोनों चीजें हम लोग इस सेशन में पढ़ने वाले हैं। साथ में टाइप ऑफ सिस्टम की अगर बात करें तो टाइप ऑफ सिस्टम हमारे तीन तरीके के होते हैं, close system, open system, isolated system. ये तीनों सिस्टम भी हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे। चलिए बच्चे बिना टाइम को बर्बाद किए हुए अब हम चलते हैं हमारे पहले पॉइंट की तरफ जो कि है thermodynamics terms. क्या है thermodynamics terms?
सबसे पहले हमारा फर्स्ट टॉपिक, प्यारे बच्चे पहला टॉपिक हमारा क्या है, thermodynamics terms, यानी कि वो टर्म जो कि आपकी एनर्जी चेंज के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, या फिर एनर्जी में जो चेंज या फिर डिफरेंस आ रहा है, या फिर कह लो आपकी एक ट्रांसफर जो एनर्जी हुई है इनिशियल टू फाइनल, उसमें जो आपके वेरिएबल्स आ रहे हैं उनको एक्सप्लेन करने वाले टर्म्स हमारे thermodynamic terms कहलाते हैं। क्लियर? चलो सबसे पहला है हमारा इसमें वर्ड सिस्टम एंड सराउंडिंग। क्या होता है सिस्टम और क्या होता है सराउंडिंग? देखो सिस्टम वो होता है जिस पर काम किया जाता है और सराउंडिंग वो होता है जिसमें कि हम लोग हैं, ठीक है, जो वातावरण है, जो एनवायरनमेंट है, दिस इज सराउंडिंग, और जिस पर आपका एक्शन हो रहा है वो आपका सिस्टम है। चलो पढ़ते हैं। A system in thermodynamics refer to that part. जो आपका सिस्टम है thermodynamics में सिस्टम हम किस वर्ड को रेफर करते हैं? That part of universe, universe का एक ऐसा पार्ट इन विच जिसमें ऑब्जर्वेशन आर मेड, जिसपे कि आपके ऑब्जर्वेशन मेड हो रहे हैं, यानी कि जिस पर आपका एक्शन हो रहा है, जिस पर आपके चेंजेस आ रहे हैं। अब देखो पूरे सराउंड में तो आप चेंज नहीं कर रहे हो ना। हम जैसे मान लो मैं इस स्टूडियो के अंदर हूँ, अब इस स्टूडियो के अंदर मैं किस पर एक्शन कर रही हूँ? इस बोर्ड पर। तो मेरा सिस्टम क्या है? मेरा सिस्टम है ये बोर्ड, ये डिजिटल बोर्ड। बिल्कुल उसी तरीके से मान लो मेरा सीपीयू काम कर रहा है, तो ये जब सीपीयू काम कर रहा है तो इस ये मेरा सिस्टम हुआ। क्यों? क्योंकि इसमें कुछ चेंजेस आ रहे हैं, फिर वो इलेक्ट्रिकल भी हो सकते हैं, काइनेटिकली भी हो सकते हैं, वाइब्रेशनल भी हो सकते हैं। ये जो चेंज आ रहे हैं किसमें आ रहे हैं? सीपीयू में आ रहे हैं। क्लियर? या फिर और भी बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल आप लोग ले सकते हो। यहाँ पर मैं इस बोर्ड पे काम कर रही हूँ, ये बोर्ड धीरे धीरे कॉन्टिन्यूस चलता जाएगा चलता जाएगा, तो थोड़ा कभी कभी हीट फील करने लगता है। तो हमारा सिस्टम क्या हुआ? मेरा सिस्टम ये बोर्ड हुआ जो कि हीट करने लगा, जिसकी एनर्जी में चेंज आया। गेटिंग? This is system. तो वही चीज हमको लिखी है, a system in the in thermodynamics. Thermodynamics में सिस्टम किसको कहा जाता है? यूनिवर्स के एक ऐसे पार्ट को कहा जाता है जिस पर ऑब्जर्वेशन लिया जा रहा है या फिर जिसके ऑब्जर्वेशन हम लोग कर रहे हैं। क्लियर?
And remaining universe constituent the surrounding. और जो हमारा पूरा यूनिवर्स है वो क्या कर रहा है, सराउंडिंग के कॉन्स्टिट्यूएंट में काम कर रहा है। क्लियर? मतलब ये हुआ कि आपका ऑब्जर्वेशन एंड यूनिवर्स को आप रख के उसी के करस्पॉन्डिंग आप कंपेयर कर रहे हो। हमारा एक नॉर्मल टेम्परेचर और ये थोड़ा हीट हुआ, तो मैंने किससे कंपेयर किया, इन्वायरमेंट और इसके हीट, इसके जो हीट है उन दोनों को ही तो कंपेयर किया। यानी कि यूनिवर्स को साथ में लेकर सिस्टम पर जो ऑब्जर्वेशन निकाले जाते हैं वो आपका सिस्टम एंड सराउंडिंग कहलाता है। क्लियर? और जिस पर ऑब्जर्वेशन निकाले जा रहे हैं उस पर्टिकुलर चीज को हम सिस्टम कहते हैं। नेक्स्ट है the surrounding include everything other than the system. जो हमारा वातावरण होता है, अब बात आती है सराउंडिंग की। सराउंडिंग हमारा क्या रखता है, सब कुछ रखता है सिवाय उस सिस्टम के जिसको कि हम एब्जॉर्ब कर रहे हैं। तो वही चीज लिखी है, the surrounding includes everything other than the system. Next है system and the surrounding together constitute the universe. अब बात आती है सिस्टम समझ में आ गया, सराउंडिंग समझ में आ गया। अगर हम सिस्टम और सराउंडिंग दोनों को मिला दें तो गाइज हमारा बनता है यूनिवर्स। समझ में आया? यूनिवर्स के अंदर सराउंडिंग और सराउंडिंग के अंदर सिस्टम। क्लियर? ऐसे करके समझ लो, ये रीजनिंग वाला पार्ट बन गया एक तरीके से। ये जो हमारा पूरा पार्ट है दिस इज यूनिवर्स, इसके अंदर सराउंडिंग और सराउंडिंग के अंदर यहां पर क्या होता है हमारा, बताओ जरा, ये होता है हमारा सिस्टम। क्लियर? मतलब सिस्टम सराउंडिंग से अलग है और ये दोनों मिलाकर हमारा यूनिवर्स है। समझ में आया? जो चीज समझाई थी वही चीज लिखी है कि हमारा यूनिवर्स क्या होता है, जब आप सिस्टम और सराउंडिंग दोनों को मिला दो तो उस दोनों को मिलने से बनता है हमारा यूनिवर्स। क्लियर? जो वर्क डन हो रहा है, जिस पर वर्क डन हो रहा है, जिसके करस्पॉन्डिंग, जिसके, अ, रेफरेंस में वर्क डन हो रहा है, तो वो दोनों चीजें मिलकर आपकी क्या बनती हैं, यूनिवर्स बनती है। क्लियर? नेक्स्ट देखो, however the entire universe other than the system is not affected by the change taking place in the system. कभी-कभी क्या होता है कि हमारा जो पूरा यूनिवर्स है, ठीक है ना, अ, हमारे पूरे यूनिवर्स में सिस्टम को पे कोई अफेक्ट नहीं पड़ता। किसका? कोई भी चेंज का, जो आपके सिस्टम में चेंज हो रहा है उसका किसी भी यूनिवर्स के किसी भी पार्ट पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा, और जो यूनिवर्स का चेंज है उसका कोई भी पार्ट का इफेक्ट हमारे सिस्टम पर नहीं पड़ रहा। तो क्या लिखा है, however the entire universe other than the system is not affected, is not affected by the change taking place in the system. जो सिस्टम में चेंजेस आ रहे हैं उसका इफेक्ट हमारा यूनिवर्स पर नहीं पड़ रहा। क्लियर? कभी-कभी ऐसा होता है कि जो हमारे चेंजेस सिस्टम पर आ रहे हैं, मान लो सीपीयू में जो चेंजेस आ रहे हैं, उसमें क्या जैसे ये हीट कर रहा है या फिर ये आप अपनी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में वर्क कर रहा है, तो अगर ये अपनी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में वर्क कर रहा है तो उसका कुछ भी लेना देना यून-, पूरे यूनिवर्स से है नहीं, ये तो बस कर करा के अपना काम चला गया। क्लियर? तो बस वही चीज़ लिखी है कि however the entire universe other than the system, system is not affected by taking place in the system. जो आपका चेंज सिस्टम में आ रहा है उसका अफेक्ट आपके पूरे यूनिवर्स पर नहीं दिखाई देता। देयरफॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पस, इसी वजह से जो हमारे सभी प्रैक्टिकल पर्पस, पर्पस हैं, the surroundings are that portion remaining universe, जो हमारे वातावरण का पूरा पोर्शन है वो एकदम यूनिवर्स रहता है जो कि आपके सिस्टम के साथ इंटरैक्ट करता है। मतलब हमारे सिस्टम का जो वर्क डन है ना वो आपके यूनिवर्स को अफेक्ट नहीं कर रहा, और जो हमारे सिस्टम का वर्क डन है वो सराउंडिंग को भी अफेक्ट नहीं कर रहा। मतलब ये हुआ कि कभी-कभी प्रैक्टिकल पर्पज से हम ये भी कह सकते हैं कि जो हमारे सराउंडिंग्स हैं या फिर जो हमारे सराउंडिंग का पोर्शन है और या फिर हमारे जो, अ, अ, रिमेनिंग यूनिवर्स का पोर्शन है वो आपका क्या करेगा, वो आपके सिस्टम के साथ इंटरेक्ट करेगा, है ना। इंटरेक्ट तो करेगा बट उसका बहुत बड़ा अफेक्ट आपके पूरे यूनिवर्स पर नहीं पड़ता, जबकि सराउंडिंग पर देखने को मिलता है। Clear? Usually the region of space in the neighbourhood for the system constitute its surrounding. इसी वजह से जो हमारे सिस्टम है उस, उसमें क्या होता है, वो अपने सराउंडिंग के चारों ओर एक स्पेस को भी, अ, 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 इंटरैक्ट कर पाता है। यानी कि मान लो ये आपका सीपीयू गर्म हो रहा है तो इसका जो इंटरैक्शन है वो सराउंडिंग पर दिखाई देगा, ठीक है, जबकि पूरे यूनिवर्स पर दिखाई नहीं देगा, कभी-कभी दिखाई देता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल के लिए, अब इसी चीज़ को एग्जाम्पल से समझते हैं। इफ टू सब्सटेंस ए और बी, कोई आपके दो सब्सटेंस हैं ए और बी, जिनको कि हमने बीकर में रखा है, क्या रखा है, बीकर में रखा है। The beaker containing reaction mixture, तो आपके जो बीकर है वो क्या रखता है, रिएक्शन मिक्सचर को रखता है सिस्टम में। And the room where beaker is kept the surrounding, जो कि आपका बीकर क्या रखता है, सराउंडिंग के केप्ट में है। अब देखो इस चीज को बहुत अच्छे शब्दों में समझेंगे। हमसे बोला गया है कि दो, कोई दो सब्सटेंस है ए और बी जिनको कि बीकर में रखा गया है, ठीक है, और जो हमारी बीकर है वो क्या कर रही है, रिएक्शन मिक्सचर को रख रही है। मतलब एक आपका बीकर ये है, दूसरा आपका बीकर ये है, इन दोनों में ए और बी आपके कंपोनेंट हैं। अगर इन दोनों को हमने इनमें डिसॉल्व किया तो ये क्या है, ये आपका जो है एक, अ, रिएक्शन मिक्सचर है, बीकर का बीकर है जो कि आपका रिएक्शन मिक्सचर है। अब जैसे इसको देख लो, ठीक है ना। And, and the room where beaker kept in the surrounding, और ये एक ऐसा रूम है जहां पर इस बीकर को रखा गया है, ठीक है। एक एनवायरनमेंट के या फिर एक कमरे में, सराउंडिंग के एक कमरे में, अ, या फिर सीधे बोल दो कि जैसे मान लो ये ऑफिस है, ऑफिस के एक कमरे में ये बीकर है जिसमें ये रिएक्शन हो रही है, क्लियर। तो जो इस रि-, जो ये रिएक्शन हो रही है इसका अफेक्ट कहाँ तक है, इसका अफेक्ट सिर्फ सराउंडिंग तक है। कहाँ तक है, इसका अफेक्ट सिर्फ सराउंडिंग तक है, पूरे यूनिवर्स तक नहीं है, क्लियर।
नेक्स्ट देखो, it is necessary to think the system as separated from the surrounding by some sort of wall. अब हम क्या कर सकते हैं कि ये जो आपकी अफेक्ट पड़ रहा है सराउंडिंग को, इसको कैसे सिस्टम से सेपरेट कर सकते हैं गाइज, किसी वॉल के थ्रू, है ना। ये, ये आपकी रियल भी हो सकती है या फिर इमेजिनरी भी हो सकती है। मान लो कि ये आपका कोई बीकर है जिसमें आपकी कोई एक्टिविटी हो रही है। अब मान लो मैं इस बीकर को पूरा बंद कर दूं तो ये जो इसके अंदर एक्टिविटी होगी वो इसके अंदर रहेगी, इसके बाहर का जो सराउंडिंग है उस पर इसका कोई इफेक्ट नहीं जाएगा। तो ये जो आपका वॉल है ये आपकी इमेजिनरी भी हो सकती है और ये आपकी रि-, रियल भी हो सकती है। The wall that separate the system, वो वॉल जो कि आपके सिस्टम को सराउंडिंग से सेपरेट करती है इज कॉल्ड बाउंड्री। ये आपकी बाउंड्री कहलाती है। मतलब मान लो कि अब मैं चाहती हूँ कि भाई हमारा, जैसे इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल, हम जब लेक्चर को रिकॉर्ड करते हैं तो हम स्टूडियो के अंदर करते हैं। अब ये जो स्टूडियो है उसको प्रॉपर आइसोलेट किया गया है जिससे कि जो हम अंदर पढ़ा रहे हैं उसका डिस्टरबेंस बाहर वाले लेक्चर में ना हो। गेटिंग? मतलब क्या किया, ये जो आइसोलेशन किया गया है, ये जो बाउंड्रीज, ये जो आपका हम पूरा आइसोलेट किया गया है, ये एक रियल बाउंड्री है जो कि सिस्टम, सिस्टम मतलब हमारा स्टूडियो और बाहर मतलब सराउंडिंग के बीच में बनाई गई है, जिससे कि ये सिस्टम सराउंडिंग के साथ इंटरेक्ट ना कर पाए, बाहर का शोर अंदर ना आ पाए और अंदर का लेक्चर बाहर ना जा पाए। क्लियर? समझ में आया? इस, ये बेस्ट एग्जाम्पल था आपकी इस बाउंड्री को समझाने का। This is design to allow us to control and keep track to all movement of matter and energy. अब ये जो हमने जो, अ, सिस्टम को डिज़ाइन किया या फिर ये जो इनर, अ, अ, रियल या फिर इमेजिनरी हमने बाउंड्री बनाई, किस चीज़ को ध्यान करके बनाई है? हमने इस चीज़ को ध्यान करके बनाई है कि भाई आपका जो ट्रैक है वो कंट्रोल हो, है ना। कोई भी मूवमेंट जो है ना, एनर्जी का जो एक्सचेंज है वो सिस्टम के अंदर रहे, सिस्टम के बाहर सराउंडिंग में ना जाए, राइट। तो बस एनर्जी इन और out over the system. Next है guys type of the system. अब बात आती है कि कितने तरीके के हमारे सिस्टम्स होते हैं। सिस्टम तो आपको समझ में आ गया कि क्या होता है सिस्टम। देखो टाइप ऑफ द सिस्टम, पहला है हमारा ओपन सिस्टम, दूसरा है हमारा क्लोज सिस्टम, तीसरा है आइसोलेटेड सिस्टम, एंड फिर है स्टेट ऑफ द सिस्टम। अब चलो इन तीनों सिस्टम को पढ़ लेते हैं। What is type of the system? Guys हमेशा ध्यान रखना कि हम लोग अब सिस्टम को आगे तीन पार्ट में उनके मूवमेंट के बेस पर, according to the movement of matter and energy, जो सिस्टम के अंदर मैटर है, जो उसकी एनर्जी है, उसके बेस पर जो आपकी एनर्जी का मूवमेंट हो रहा है उनके, अ, उनके रेफरेंस में हम लोग सिस्टम के कुछ पार्ट्स पढ़ने वाले हैं। तो पहला है हमारा ओपन सिस्टम, फिर सेकंड है हमारा क्लोज सिस्टम एंड थर्ड है हमारा आइसोलेटेड सिस्टम। सबसे पहले है ओपन सिस्टम। क्या होता है open system? In an open system there is exchange of energy and matter between the system and surrounding. अब सुनो, लेस का पैकेट खुलेगा तो सब में बटेगा। समझे मेरी बात? कितना अच्छा एग्जाम्पल है ओपन सिस्टम का कि लेस का पैकेट खुलेगा तो सब में बटेगा। तो बस वही चीज है कि अगर आपकी एनर्जी का एक्सचेंज हो रहा है या फिर मैटर का एक्सचेंज हो रहा है इनटू द सराउंडिंग, तो इसका मतलब ये आपका सिस्टम ओपन सिस्टम है। क्लियर बच्चे? मान लो कोई बीकर है, ठीक है, मान लो कोई बीकर है, उसको आपने हीट करना शुरू किया, अब ये ऊपर से ढका हुआ नहीं है तो क्या होगा, इसकी जो एनर्जी है वो आपकी बाहर जाएगी, मे बी इसका matter as a vapour phase में भी आपकी सराउंडिंग में जाए। तो this is your open system. Clear? The presence of reactant in open beaker is an example of open system. जो आपका, अ, रि-, अ, रिएक्टेंट है जो कि बीकर में है, इमेजिन करो कि आपने किसी बीकर में एसीटोन रखा, आप क्या देखोगे थोड़ी देर बाद एसीटोन तो गायब हो जाएगा। क्यों गायब हो गया? क्योंकि आपका सिस्टम ओपन सिस्टम था और वो वेपराइज होकर आपके सराउंडिंग में चला गया। Clear? The presence of reactant in an open beaker is an example of open system. तो ये आपका किसका एग्जाम्पल है गाइज? ये आपके ओपन सिस्टम का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है here the boundary is an imaginary surface. अब यहाँ पर जो आपकी बाउंड्री है वो क्या हो सकती है? इमेजिनरी सरफेस हो सकती है जो कि बीकर और रिएक्टेंट को इनक्लोज करे। मतलब अगर हम चाहें तो इस बीकर को बंद कर सकते हैं और इस रिएक्शन को यहीं का यहीं रख सकते हैं, जिससे कि जो आपके इंटरनल, अ, स-, सिस्टम में रिएक्शन हो रही है वो आपके सराउंडिंग को, अ, इफेक्ट ना करे। तो अगर आपकी एनर्जी का एक्सचेंज, मैटर का एक्सचेंज सिस्टम, अ, सराउंडिंग तक जा रहा है, इसका मतलब आपका सिस्टम ओपन है। क्लियर? नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है गाइस क्लोज सिस्टम। अब देखो क्लोज सिस्टम में क्या होगा, जैसे कि ये है मेरा क्लोज सिस्टम। अब यहाँ पर मैं कितना भी आपको, अ, लाउड वॉइस में पढ़ाऊं या फिर बाहर कितना भी शोर हो, मेरे पास नहीं आएगा, क्योंकि हमारी एनर्जी का एक्सचेंज सराउंडिंग में हो ही नहीं रहा। हमारी जो एनर्जी है, हमारा जो मैटर है वो इनटू दी सिस्टम है। क्लियर? देखो In a close system there is no exchange of matter. यहाँ पर कोई भी एनर्जी का या फिर मैटर का एक्सचेंज नहीं है, ठीक है। But exchange of energy possible, but आपका एक्सचेंज ऑफ एनर्जी पॉसिबल है। कैसे पॉसिबल है इसके बारे में अभी बताएँगे, जस्ट अ मिनट, ठीक है। Between system and the surrounding. अब देखो मेरे वाले केस में तो एनर्जी का एक्सचेंज नहीं हो रहा। क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि मैं जो भी आप, एनर्जी यहाँ पर लगा रही हूँ वो आपकी बाहर नहीं जा रही है। बट बच्चे अगर इसी को समझाने के लिए मैं कोई बीकर ले लूँ और बीकर को हीट करना शुरू कर दूँ, ठीक है, तो उसकी जो हीट है उसके वॉल तक जाएगी और यस वो आपका जो एक्सचेंज है वो एनवायरनमेंट में भी होगा, यानी बहुत दूर तक नहीं। जैसे मान लो ये पूरा आपका सराउंडिंग है पूरे में, अब थोड़े एरिया में तो आपका ये एक्सचेंज जाएगा ही जाएगा, है ना। मान लो आ, मेरे पास पानी की बॉटल है जो कि कांच की है, मान लो उसके अंदर मैंने गर्म पानी भरा और जब मैंने उस बॉटल को पकड़ा तो उसमें गर्माहट फील हुई। मतलब क्या हुआ कि जो उसका एनर्जी का एनर्जी जो है ना वो आपके एनवायरनमेंट तक जा रही है। समझ में आया क्या हुआ कि जो आपकी एनर्जी का एक्सचेंज है वो आपके सराउंडिंग में जा रहा है, बट जो आपका मैटर है यानी कि जो मैंने सिलेंडर में या फिर उस बॉटल में पानी भरा वो आपका सिस्टम से बाहर यानी सराउंडिंग में नहीं जा रहा है। इसे बोलते हैं क्लोज सिस्टम। देखो द प्रेजेंस ऑफ रिएक्टेंट, अगर आपका कोई रिएक्टेंट बीकर में प्रेजेंट है और मैंने इस बीकर को ऊपर से बंद कर दिया है ना, तो क्या होगा, तो आपका ये मैटर तो बाहर नहीं जाएगा, बट गाइज अगर आपका कंटेनर किसी मेटल का है तो ऑफ कोर्स आपकी एनर्जी का एक्सचेंज पॉसिबल है, पॉसिबल है। हमेशा ये नहीं है कि 100% होना ही होना है क्लोज सिस्टम में, बट इसकी पॉसिबिलिटी है। It depends on the containers material कि आपका कंटेनर किस चीज का मिलकर बना हुआ है। क्लियर? मान लो कि लकड़ी का कंटेनर है तो लकड़ी तो आइसोलेटेड रहेगा, आपकी, आपकी एनर्जी का एक्सचेंज होगा ही नहीं क्योंकि हीट आपके अंदर के अंदर रहेगी। बट वहीं पर अगर आपने कोई मेटल ले लिया तो क्या होगा, आपका आसानी से एनर्जी का ट्रांसफर, अ, सराउंडिंग में हो रहा होगा। ठीक है, तो ये आपके कोई कंपलसरी फेज नहीं है कि एनर्जी का ट्रांसफर होगा, ये आपकी एक एक्सेप्शनल केसेस में है कि भाई आपके पर्टिकुलर कोई भी इंडिविजुअल आपने मेटल ले लिया या फिर किसी भी ऐसे चीज से बना हुआ आपका सिस्टम है जो कि एनर्जी को आसानी से कंडक्ट कर सकता है, ठीक है, या फिर one place to another place transfer कर सकता है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है isolated system. What is isolated system guys? अब आइसोलेट वर्ड से ही पता चल रहा है जहाँ पे जिस सिस्टम में कोई भी चीज का एक्सचेंज ना हो, ना तो एनर्जी का एक्सचेंज हो और ना ही आपके मैटर का एक्सचेंज हो, तो ऐसे सिस्टम को हम क्या कहते हैं, आइसोलेटेड सिस्टम कहते हैं। देखिए जरा आइसोलेटेड सिस्टम, In an isolated system there is no exchange of energy. Isolated system में एनर्जी का कोई एक्सचेंज नहीं होता और matter between the system and the surrounding, और ना ही मैटर का एक्सचेंज होता है किसमें, सराउंडिंग्स में। जो आपका कंटेंट सिस्टम के अंदर है वो सिस्टम के अंदर रहेगा, जो आपका मैटर सराउंडिंग में है वो आपका सराउंडिंग में रहेगा, यानी कि सराउंडिंग का मैटर सिस्टम में नहीं आएगा और सिस्टम का मैटर सराउंडिंग में नहीं जाएगा, फिर चाहे वो आपकी एनर्जी है या फिर आपका रिएक्टेंट है। Clear? The presence of reactant in a thermos, अगर आपका कोई थर्मस है जिसमें कोई रिएक्टेंट भरा गया है, जब आप उसे हीट करके या फिर गर्म एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर आप रख रहे हो, मान लो कि आपने टी टेम्परेचर पर उसको रखा, तो गाइज वो जो थर्मस में रखा हुआ रिएक्टेंट है वो आपके टी टेम्परेचर पर ही रहेगा, यानी कि उसका एक्सचेंज ना तो आपका सराउंडिंग में जाएगा और ना ही सराउंडिंग का टी टू टेम्परेचर सिस्टम के टी टेम्परेचर में आएगा। क्लियर? तो वही चीज आपको लिखी है कि, अ, the presence of reactant of thermos flask with any other close isolated vessel is an example of isolated system. ये आपके आइसोलेटेड सिस्टम का एग्जाम्पल है। देखो जरा, ये देख पा रहे हो, ये एक सिलेंडर है जिसमें आपके पास एक एनर्जी, एक मैटर है जिसकी अपनी एक पर्टिकुलर एनर्जी है। अब इस मैटर की जो पर्टिकुलर एनर्जी है वो क्या करेगी, इसी सिलेंडर के अंदर रहेगी, बाहर नहीं जाएगी, है ना, और ना ही बाहर सराउंडिंग की एनर्जी और मैटर इस सिस्टम के अंदर, अ, प्रेजेंट रिएक्टेंट की एनर्जी और मैटर को, अ, अफेक्ट करेगी। क्लियर? ऐसे सिस्टम को हम क्या कहते हैं, आइसोलेटेड सिस्टम। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चल रहे हैं। नेक्स्ट है guys the state of system, very interesting part, अब आएगा मजा। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा state of system. What is state of system? हमेशा ध्यान रखना, वो प्रॉपर्टीज, वो वेरिएबल्स जो आपके thermodynamics प्रॉपर्टी को या फिर आपकी माइक्रोस्कोपिक और मैक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टी को एक्सप्लेन कर पाए, वो स्टेट, वो आपके terms thermo state of system कहलाते हैं। मान लो कि मैंने किसी बीकर को गर्म किया, उसका टेम्परेचर टी वन से टी टू हो गया, तो यस, ये जो आपका T one, T two, P one, P two, V one, V two, ये जो आपके टर्म्स हैं ये आपके स्टेट ऑफ सिस्टम है, यानी कि आपका वॉल्यूम, आपका प्रेशर, आपका टेम्परेचर, ये आपके किसी भी सिस्टम के स्टेट को एक्सप्लेन करता है। सिंपल वे में अगर आपसे डेफिनेशन पूछी जाए तो वो वेरिएबल्स जो किसी सिस्टम की स्टेट को या फिर किसी सिस्टम की सिचुएशन को, पोजीशन को एक्सप्लेन करें, वो आपके स्टेट ऑफ सिस्टम कहलाते हैं। चलो इसको समझते हैं।
The state of thermodynamic system is described by its measurable and microscopic bulk property. ये जो आप, जो भी आपके थर्मोडायनामिक सिस्टम है वो किसको डिस्क्राइब करते हैं? वो आपके या तो मेजरेबल जो आपके मेजर किए जा सके या फिर जो मेजर ना किए जा सके मैक्रोस्कोपिक लेवल पर प्रॉपर्टीज है, उनको एक्सप्लेन करने के लिए यूज किए गए टर्म्स आपके स्टेट ऑफ सिस्टम्स कहलाते हैं या फिर वेरिएबल्स कहलाते हैं। क्लियर? अब देखो, अब इन्हें कैसे हम डिफाइन कर सकते हैं। मान लो कोई गैस है, है ना, किसी गैस की स्टेट है जिसमें प्रेशर है, वॉल्यूम है, टेम्परेचर है, यानी कि एक गैस जो कि अपना पर्टिकुलर प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर और अमाउंट एंड रख रही है। तो आपको ये पता चल गया कि हमारा जो सिस्टम का स्टेट है वो कौन डिफाइन कर रहा है, ये पर्टिकुलर वैल्यूज डिफाइन कर रही है। यानी कि किसी गैस के लिए, अ, स्टेट, किसी गैस की स्टेट डिफाइन करने के लिए कि हमारी गैस किस पोजीशन में है, आपको क्या-क्या देखना पड़ेगा, उसका प्रेशर देखना पड़ेगा कि कितने प्रेशर पर है, किस टेम्परेचर पर रखी गई है, उसमें नंबर ऑफ मोल्स कितने हैं। तो these are all variables, state variables जिनको कहते हैं। तो इन्हें क्या कहेंगे? Variables like P V T are called state variables, या फिर गाइस इनको कहते हैं स्टेट फंक्शन। क्या कहते हैं? State function. Clear? Because their value depend only on the state of the system. अब जैसे कि मान लो गाइस आपका कोई सिलेंडर है जिसमें एक प्रेशर ऑलरेडी P1 लगा हुआ है। क्या लगा है? एक P1 pressure लगा हुआ है। अब मान लो इस पिस्टन को मैंने और दबा दिया, क्या करा, इस पिस्टन को मैंने और दबा दिया, यानी कि इसको मैंने P2 pressure से दबाया। क्या किया, P2 pressure से दबाया। तो P1 pressure पर जो इसका वॉल्यूम था वो था V1, और P2 pressure पर इसका वॉल्यूम कितना हो जाएगा, इसका वॉल्यूम हो जाएगा V2। यानी कि इसके वेरिएबल्स में P1 से लेकर V1 तक और P2 से लेकर V2 तक का चेंज आया है ना। क्या आया, ये आपका चेंज आया। तो इसे क्या कहेंगे, स्टेट फंक्शन कहेंगे। यानी एक स्टेट में कुछ फंक्शनिंग हुई है, जब आपने उसके प्रेशर में चेंज किया, उसके वॉल्यूम में चेंज किया या फिर उसके टेम्परेचर में चेंज किया, तो स्टेट में एक चेंज आया और इसी स्टेट चेंज को हम क्या कहेंगे, स्टेट फंक्शन कहेंगे। Clear? Because their value depend only on the state of the system, क्योंकि जो आपके स्टेट की वैल्यू है वो किस पर डिपेंड कर रही है, वो आपके सिस्टम के पोजीशन पर या फिर सिस्टम की कंडीशन पर डिपेंड कर रही है कि भाई 300 डिग्री टेम्परेचर पर इसका प्रेशर P1 था या फिर इसकी, इसका वॉल्यूम V1 था, बट जैसे ही हमने इसका टेम्परेचर को कम किया या फिर बढ़ाया तो इसका प्रेशर P2 हो गया और इसका टेम्परेचर, अ, इसका वॉल्यूम V2 हो गया। तो ये क्या हुआ, ये आपके स्टेट में चेंज आया ना, वेरिएबल्स में चेंज आया ना।
टेम्परेचर चेंज हुआ, प्रेशर चेंज हुआ, वेरिएबल्स चेंज हुए, तो इसका मतलब क्या हो रहा है, these are all state variables and this, uh, this activity या फिर this, uh, exchange in, uh, positions are known as state function. Clear? Next देखो, in order to complete the definite state of system it is not necessary to define all the properties of system. हमेशा ये नहीं है कि अगर आपने टेम्परेचर चेंज हुआ तो सारी प्रॉपर्टीज चेंज हुई, मे बी कोई पर्टिकुलर एक प्रॉपर्टी होगी जो कि चेंज होगी, ये हमेशा पॉसिबल नहीं है। As only the certain number of property can be varied independently. किसी एक चीज को या फिर किसी एक वेरिएबल में जब चेंज आता है तो कुछ सर्टेन प्रॉपर्टीज में चेंज आता है, ऐसा हमेशा नहीं होता है कि पूरा सिस्टम ही चेंज हो जाए। Clear? This number depend on the nature of the system. अब ये किस पर डिपेंड करता है, ये आपके सिस्टम के नेचर पर डिपेंड करता है कि कितनी वेरिएबल्स में आपके चेंज आएगा। Once these minimum number of microscopic properties are fixed, अगर आपकी कोई भी मिनिमम नंबर की माइक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टी फिक्स है तो these automatically have definite value, तो ये अपनी एक डेफिनेट वैल्यू को रखते हैं। क्या करते हैं, these, uh, these other have automatically definite values, यानी कि इन सभी की अपनी एक पर्टिकुलर ऑटोमेटिकली डेफिनेट वैल्यूज होती हैं। क्लियर? नेक्स्ट है guys, internal energy as a state function. What is internal energy? अब देखो इंटरनल एनर्जी की बात आई है तो एक बार मैं खुद का एग्जाम्पल लेती हूँ। जैसे कि मैं हूँ, मैं क्या कर रही हूँ, मैं इस टाइम आपको अपना लेक्चर डिलीवर कर रही हूँ, तो मैं कुछ एक्टिविटी कर रही हूँ, जैसे कि मैं थोड़ा बहुत चल फिर रही हूँ, बोल रही हूँ, हिल रही हूँ, है ना, अ, अपनी बात रख रही हूँ, तो बहुत सारे इसमें काफ़ी चीज़ें मैं अपनी एक्टिविटी कर रही हूँ। मतलब जितने भी एक सिस्टम में एक्टिविटी होती हैं, जितनी भी टाइप की आपकी एनर्जीज होती हैं, मान लो ये सीपीयू है, electrical energy, vibrational energy, translational energy, ठीक है, या फिर आपकी, अ, अ, काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी, जितनी भी तरीके की एनर्जी है, अगर किसी सिस्टम में जिस जिस टाइप की एनर्जी होती है उनका एडिशन कर दिया जाए, उन सभी टाइप की एनर्जीज का अगर हम एडिशन कर दें तो गाइज आपकी आने वाली एनर्जी की वैल्यू इंटरनल एनर्जी कहलाएगी। क्या कहलाएगी? इंटरनल एनर्जी कहलाएगी। क्या बोला गया है कि internal energy as a state function, जो हमारी इंटरनल एनर्जी होती है वो एक स्टेट फंक्शन होती है। अब कैसे आपको पता चलेगा स्टेट फंक्शन, बताओ कैसे आपको पता चलेगा स्टेट फंक्शन का? टाइम लो और इसको, अ, बताने की कोशिश करो कि guys what will be the state function, बताओ। टेक योर टाइम, 10 सेकेंड का टाइम लो और इसका आंसर देने की कोशिश करो, नहीं तो फिर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी, बहुत अच्छी बात बताऊंगी मैं आपको इसके बारे में।
सोचो जरा, देखो स्टेट फंक्शन की बात हो रही है। अब देखो स्टेट फंक्शन की अगर बात आई है तो आपको दो चीजें समझनी पड़ेंगी। क्या चीज समझनी पड़ेगी? क्या चीज समझनी पड़ेगी? देखो पहली चीज तो आपको ये समझनी पड़ेगी कि आपका स्टेट फंक्शन और स्टेट पाथ होता क्या है। अगर आपकी कोई, कोई भी एक्शन, अगर आपका कोई भी वर्क डन यानी कोई आपकी थर्मोडायनेमिक एक्टिविटी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट के बीच में हो रही है, इतने में हो रही है, यानी कि क्या हो रहा है ये आपका, ये आपका हो रहा है स्टेट फंक्शन, ठीक है। अब पाथ फंक्शन की बात आ गई। अगर आपका यही काम 10 तरीके से हो जाए, है ना, 10 तरीके से हो जाए, P one, P two, P three, अलग अलग तरीके के पाथ से हो जाए, तो इसका मतलब ये आपका हो गया state path. Clear? This is the difference between state function and state path. तो स्टेट फंक्शन किसके बीच में होता है? दो वेरिएबल्स के बीच में। किन के बीच में? टू वेरिएबल्स के बीच में। क्लियर? चलो अब इसको आगे समझते हैं। Guys, the internal energy as a state function. Internal energy हमारी स्टेट फंक्शन की तरह बिहेव करती है। क्यों? Our chemical system losing और गेनिंग एनर्जी। हमारा जो केमिकल सिस्टम होता है या फिर हमारा कोई भी सिस्टम है तो वो क्या करेगा, या तो एनर्जी को गेन करेगा या फिर एनर्जी को लूज करेगा। तो इसमें जो आपकी एनर्जी को गेन कर रहा है या फिर एनर्जी को लूज कर रहा है, ये क्या कर रहा है, ये टोटल एनर्जी को रिप्रेजेंट कर रहा है। किसको? टोटल एनर्जी को रिप्रेजेंट कर रहा है। It may be chemical, electrical, mechanical और अदर टाइप ऑफ एनर्जी। ये कोई आपका सिस्टम है जिसके अंदर मान लो आपका chemical energy, mechanical energy, transitional energy, vibration energy, potential energy, किसी अलग-अलग तरीके की एनर्जीज आपकी हैं। तो जो आपकी इंटरनल एनर्जी होगी, इंटरनल एनर्जी मतलब यू से जिसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं, मान लो आपकी इंटरनल एनर्जी फिर आपकी किसके बराबर होगी, kinetic energy, mechanical energy, transitional energy plus vibration energy plus potential energy के बराबर होगी। क्लियर? ये एक आपका सिंपल सा लॉजिक आ गया। तो क्या लिखा है, a quantity which the energy of system may be chemical energy, mechanical energy or other type of energy, the sum of all these energy of the system called internal energy. क्या कहलाता है? इंटरनल एनर्जी कहलाती है। और गाइस हम इंटरनल एनर्जी को किससे शो करते हैं? हम इसको यू से शो करते हैं। बच्चे अब जब इंटरनल एनर्जी की बात हो गई है तो हमारी ये इंटरनल एनर्जी किस किस चीज पर डिपेंड करेगी, चलो इसको देख लेते हैं।
Which may be change when heat passes throughout the system. या तो आपका सिस्टम, सिस्टम से आपकी हीट पास हो रही है, है ना, या तो सिस्टम में हीट पास हो रही है या फिर सिस्टम से हीट पास हो रही है, तो आपकी इंटरनल एनर्जी में चेंज आएगा। दूसरा, वर्क डन ऑन या फिर बाय द सिस्टम, या तो सिस्टम पर काम किया जाए या सिस्टम द्वारा काम किया जाए, या तो सीपीयू पर काम किया जाए या सीपीयू द्वारा काम किया जाए, दोनों में क्या हो रहा है, इंटरनल एनर्जी में चेंज आ रहा है। मैटर एंटर्स और लीव द सिस्टम। मान लो कोई बीकर है जिसमें आपका रिएक्टेंट रखा हुआ है, या तो रिएक्टेंट को और ऐड कर दो या फिर बीकर में से रिएक्टेंट को निकाल दो, तो दोनों में आपके इंटरनल एनर्जी में चेंज होगा। क्लियर? जैसे कि गाइस वर्क, अब देखते हैं वर्क क्या है। जैसे कि आपके change in internal energy by doing work, अगर आपने काम किया सिस्टम पर तो इंटरनल एनर्जी में चेंज आएगा। We take a sum of contain, containing a quantity of water. अगर आपने किसी बर्तन में, किसी फ्लास्क में पानी को लिया और वो आइसोलेटेड है, है ना, और वो आइसोलेटेड है तो आपका वर्क डन नहीं होगा। बट अगर यही आपकी एनर्जी एक्सचेंज हो जाए तो गाइज आपका वर्क डन होता है। क्लियर? तो this would not allow to exchange heat. ये आपकी थर्म, जब आपका थर्मस आइसोलेटेड है तो वो हीट का एक्सचेंज अलाउ नहीं करेगा। किसमें? Between system and surrounding. Surrounding और सिस्टम के बीच में हीट का एक्सचेंज अलाउ नहीं करेगा। तो गाइज इस टाइप की वॉल हमारी क्या कहलाती है, या ऐसा सिस्टम हमारा एडियाबैटिक सिस्टम कहलाता है। क्या कहलाता है? एडियाबैटिक सिस्टम कहलाता है। यानी इसमें क्यू की जो वैल्यू होती है वो आपकी जीरो होती है, इसमें एनर्जी ट्रांसफर आपका जीरो होता है। क्लियर? हमेशा ध्यान रखना द स्टेट ऑफ विच, जिसमें आपका सिस्टम चेंज हो, क्या हो, सिस्टम में भी चेंज, तो ऐसा प्रोसेस हमारा एडियाबैटिक प्रोसेस कहलाएगा। सिस्टम तो चेंज होगा बट एनर्जी नहीं। The adiabatic process is the process in which there is no transfer of heat, जिसमें आपकी एनर्जी का, हीट का कोई ट्रांसफर नहीं होता between system and surrounding. These process are known as adiabatic process. Clear? अब ये क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि गाइज आपका जो सिस्टम है ना वो सराउंडिंग से सेपरेट है। किसकी हेल्प से? किसी वॉल के थ्रू, किसी इमेजिनरी बाउंड्री के थ्रू, जिसे हम क्या कह सकते हैं, जिसे हम एडियाबैटिक वॉल कह सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल दिस, जिसमें आपका बीकर यहाँ से बंद है, आपकी एडियाबैटिक वॉल लगी है, जिसकी वजह से कोई भी एनर्जी का ट्रांसफर, किसी भी हीट का ट्रांसफर सराउंडिंग में नहीं हो रहा। Clear? The change in internal energy of the system by doing some work on heat. अब हम क्या कर सकते हैं, इस, इस सिस्टम की भी इंटरनल एनर्जी में चेंज कर सकते हैं। कब? अगर हम सिस्टम पर थोड़ा काम कर दें तो इसके इंटरनल एनर्जी में चेंज आ जाएगा। If the initial state of system as a state A, मान लो कि आपका कोई इनिशियल स्टेट है सिस्टम की जो कि ए है, अगर हमने इसके टेम्परेचर को चेंज किया और टेम्परेचर इसका टी है, तो फिर गाइज जो आपकी इंटरनल एनर्जी सिस्टम की आएगी वो आपकी इंटरनल एनर्जी यू से रिप्रेजेंट की जाएगी। क्लियर? तो अब ये बताओ कि आपका जो स्टेट ऑफ सिस्टम है वो कितने टाइप से हम एक्सप्लेन कर सकते हैं। मैंने क्या कहा था कि हमारा जो इंटरनल एनर्जी है this is the state function, और मैंने आपको क्या बताया था स्टेट फंक्शन क्या होते हैं, जो आपके दो डिफरेंट वेज पर डिपेंड करें, जो आपके दो डिफरेंट वेज पर डिपेंड करें, these are all state function. तो हमारी इंटरनल एनर्जी क्या हो गई, स्टेट फंक्शन हो गई। दो वे कौन-कौन से हो सकते हैं? पहला वे देखो, अगर हम कोई मैकेनिकल वर्क कर दें, मान लो कोई एक किलो जूल आपका, अ, टर्म है जिसको कि आप रोटेट करके, जिसके पैडल को आप रोटेट करके मैकेनिकल वर्क कर रहे हो और देयर बाय चूनिंग वाटर, ठीक है, तो इसमें आपका जो स्टेट है बी स्टेट टेम्परेचर टी पर है, ठीक है। जब हमने इस पर थोड़ा मैकेनिकल वर्क किया तो हमने क्या देखा कि इसका टेम्परेचर टी से टी बी से टी ए हो गया है ना। तो आपकी फाइनल स्टेट से आपने इनिशियल स्टेट अगर घटा दो तो आपके बीच का टेम्परेचर डिफरेंस आ जाएगा ना, यानी कि T is equal to T B minus T A. Clear? There the internal energy B, अगर कोई आपकी इंटरनल एनर्जी, इंटरनल बी एक एनर्जी है किसकी, सिस्टम की, तो इसका स्टेट क्या है वो भी आपका बी होगा। तो इंटरनल एनर्जी का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो गाइज आने वाली इंटरनल एनर्जी का वैल्यू होगा यू बराबर U B minus U A. Clear? Next है guys second way. Second way क्या होता है, the equal amount of electrical work with the help of an immersion rod noted down the temperature change. अब क्या करेंगे, जो दूसरा तरीका है कि हमारे जो टेम्परेचर में चेंज आया, जब आपने सिस्टम पर मैकेनिकल वर्क किया तो सिस्टम के टेम्परेचर में जो चेंज आया उसको हम किसी तरह से किसी भी पॉइंट से टेम्परेचर को नोट डाउन कर लें। मान लो कि आपका फाइनल जो टेम्परेचर था वो टीबी था, टी एफ आपका टीबी था और टी इनिशियल आपका टी ए है, तो आपका जो टेम्परेचर चेंज आएगा उसे हम किससे डिफ-, डिफाइन करेंगे, delta T is equal to T B minus T A या फिर T is equal to T, T B minus T A. तो ये आपका दूसरा तरीका हो गया। अ, अब देखो, it, sorry, it has, uh, It has, it was available to show that a given amount of work done on the system, कि जो आपका काम किया गया है सिस्टम पर, no matter how it is, ये कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपने सिस्टम पर काम कैसे किया, बट आपने अगर सिस्टम पर वर्क डन किया है तो गाइज ये आपके स्टेट में चेंज लाएगा और ये जो स्टेट में चेंज होगा ये मेजरेबल होगा। कैसे मेजरेबल होगा? फिर चाहे वो आपके टेम्परेचर के फेज में हो, फिर चाहे वो आपके इंटरनल एनर्जी के फेज में हो, बट येस आपका जो करैक्टरिस्टिक स्टेट ऑफ सिस्टम होगा वो चेंज मेजरेबल होगा। Clear? Thereby the in the adiabatic work, अगर आपका एडियाबैटिक वर्क किया जा रहा है तो WAD के लिए require about, required about the change state equal to the difference between value of U and the value of another U. मतलब अगर आप एडियाबैटिक, अ, स्टेट पर काम कर रहे हो तो गाइज जो आपके इंटरनल एनर्जी की वैल्यू होगी वो फाइनल इंटरनल एनर्जी के डिफरेंस के बराबर होगी, फाइनल और इनिशियल एनर्जी के डिफरेंस के बराबर होगी। यानी डेल्टा यू की वैल्यू U2 माइनस U1 होगी जो कि आपके वर्क डन के बराबर होगी, एडियाबैटिक सिस्टम पर वर्क डन के बराबर होगी। Therefore, internal energy U of the system is a state function. इससे क्या पता चल रहा है? U is equal to U2 minus U1 से क्या पता चला कि जो हमारा सिस्टम है वो एक स्टेट फंक्शन है और ये दो वेरिएबल्स के बीच में लाई करता है। The positive sign express that WAD is possible when work done on the system. कि आपका जो WAD है वो कब पॉसिबल होगा? जब आपके सिस्टम पर वर्क किया जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि आपके WAD यानी कि वर्क डन की जो वैल्यू आएगी वो आपकी निगेटिव आएगी। क्लियर? क्योंकि अपोजिट काम किया जा रहा है। ठीक है, ठीक है, क्यों? क्योंकि आपके सिस्टम पर काम नहीं किया जा रहा है, सिस्टम के द्वारा काम किया जा रहा है। अगर सिस्टम पर काम किया जा रहा होता तो, अगर ऑन द सिस्टम काम किया जा रहा होता तो आपके WAD की वैल्यू आती पॉजिटिव। क्लियर? एग्जाम्पल के लिए देख लेते हैं। अब कुछ एग्जाम्पल हैं जिसमें आपके स्टेट फंक्शन PBT के लिए, अ, को एक्सप्लेन कर रहे हैं। पहला है कि if we bring change in temperature, अगर हम टेम्परेचर में चेंज ले आए तो आपके स्टेट फंक्शन में चेंज आएगा। इफ अगर हम टेम्परेचर में चेंज ले आते हैं तो कितना आया? पॉजिटिव 10 डिग्री सेल्सियस। क्यों? क्योंकि आपका टेम्परेचर बढ़ रहा है। Uh, if we go straight up to 35 to cool, अगर हम 35 से कूल की तरफ चले जाएं तो हमारी जो डिग्री होगी वो किस में चली जाएगी? वो few degrees tend to the system of final temperature, वो आपके फाइनल टेम्परेचर की तरफ टेंड करेगी। इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारा टेम्परेचर है वो एक स्टेट फंक्शन है और change in temperature is independent on the route taken. किस रूट पर, मतलब आपके पाथ पर टेम्परेचर डिपेंड नहीं करता है, Temperature is a state function not a path function. अगर सीधे स्टेटमेंट में लिखें तो टेम्परेचर में यहाँ पर हमको सिर्फ इतना समझाया गया है कि टेम्परेचर हमारा T two minus T one है, यानी कि दो वेरिएबल के बीच में काम कर रहा है, दो वेरिएबल के बीच में चेंज हो रहा है, स्टेट फंक्शन है ना कि पाथ फंक्शन। पाथ फंक्शन वो होता है जो आपके पाथ पर डिपेंड करता है, डिफरेंट डिफरेंट पाथ पर डिपेंड करता है, बट स्टेट फंक्शन वो होता है जो आपके दो वेरिएबल्स पर डिपेंड करता है। क्लियर? अब बात आती है हीट की। गाइज हम हीट का एक्सचेंज करके भी इंटरनल एनर्जी में चेंज ला सकते हैं, यानी कि when we also change the internal energy of the system. कैसे चेंज करेंगे? बाय ट्रांसफर ऑफ हीट। अगर हम सराउंडिंग को हीट का ट्रांसफर कर दें या फिर सराउंडिंग से हीट का ट्रांसफर ले लें तो क्या होगा, दोनों ही सिचुएशन में आपकी इंटरनल एनर्जी में चेंज आएगा। This exchange of energy which is a result of temperature difference is called heat. और ये जो आपकी हीट में डिफरेंस है, हीट के ट्रांसफर में डिफरेंस है, उसे हम क्या कहते हैं, हीट क्यू कहते हैं। If bringing about the same energy, अगर हम सेम एनर्जी को लें तो टेम्परेचर इन टेम्परेचर, टेम्परेचर में बाय ट्रांसफर ऑफ हीट, अगर आप ट्रांसफर जो हीट का हो रहा है सिस्टम में वो उसमें आपका टेम्परेचर चेंज हो रहा हो तो क्या होगा गाइज, ये डिपेंड करेगा थर्मा आपके उस पर्टिकुलर वॉल पर, उस पर्टिकुलर बाउंड्री पर जो कि आपके सिस्टम को प्रोहिबिट कर रही है किसी भी हीट को ट्रांसफर करने के लिए, यानी कि एडियाबैटिक वॉल पर। नेक्स्ट देखो गाइज, अगर हमने कोई वाटर लिया और उसका टेम्परेचर है टी, टी ए, ठीक है, एक टाइम के बाद हमने जब इसको कॉपर के वॉल में रख लिया तो आपकी जो हीट है वो रिजर्वर हो गई, यानी कि हीट में एक चेंज आया और ये हीट हो गई मान लो टीबी, टी ए से टीबी, तो जो आपके टेम्परेचर का डिफरेंस होगा वो किसके बराबर होगा गाइज, वो आपके T is equal to T B minus T A के बराबर होगा। और अगर बात करें चेंज इन इंटरनल एनर्जी की, तो आपके चेंज डेल्टा यू की वैल्यू क्यू के बराबर होगी और ये आपके इंटरनल एनर्जी का चेंज होगा। When no work done is at constant volume, जब आपके कोई भी काम कांस्टेंट वॉल्यूम पर नहीं किया जा रहा है। Clear? The Q is positive. अब आपकी बात हो रही है कि हीट हमारी पॉजिटिव कब होगी गाइज, हीट हमारी पॉजिटिव तब होगी जब हीट आपकी ट्रांसफर हो रही है सराउंडिंग को, ठीक है ना, कहाँ से, सराउंडिंग से ट्रांसफर हो रही है टू द सिस्टम, सिस्टम के लिए, सराउंडिंग से सिस्टम के लिए अगर हो रही है तो फिर आपकी वैल्यू होगी पॉजिटिव। और अगर सिस्टम से सराउंडिंग को हो रही है तो आपकी वैल्यू होगी निगेटिव, है ना। Q is negative when heat transfer from system to surrounding.
अब जनरल केस देख लो। जनरल केस क्या है कि अगर आपका कोई चेंज हो रहा है स्टेट में, है ना, वो कब हो सकता है, या तो आपका काम किया जा रहा हो या फिर हीट का ट्रांसफर किया जा रहा हो, तो आपके स्टेट में चेंज आता है। यानी कि अगर इंटरनल एनर्जी की बात की जाए तो गाइज इंटरनल एनर्जी का चेंज, चेंज इंटरनल एनर्जी किसके बराबर होती है, change in heat, change in energy और वर्क डन। क्लियर, यानी कि डेल्टा यू बराबर क्यू प्लस डब्ल्यू। तो Q प्लस W बराबर डेल्टा U किस पर डिपेंड करेगा गाइज, ये हमारे इनिशियल और फाइनल स्टेट पर डिपेंड करेगा। क्यों? क्योंकि हमको पता है हमारे इंटरनल एनर्जी एक स्टेट फंक्शन होती है। क्लियर। अब देखो अगर मान लो W आपका जीरो है तो आपकी Q की वैल्यू भी जीरो रहेगी। इसका मतलब ये हुआ कि जो आपकी इंटरनल एनर्जी की पूरी वैल्यू आएगी वो भी आपकी जीरो रहेगी। मैथमेटिकली हमारा जो इंटरनल एनर्जी का फॉर्मूला आएगा वो क्या आएगा, U बराबर Q प्लस W। क्या आएगा, U बराबर Q प्लस W। और गाइज इसी स्टेटमेंट को हम क्या कहते हैं, फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics कहते हैं। क्या कहते हैं, फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics कहते हैं। The energy of an isolated system is constant, कि जो आपकी एनर्जी है आइसोलेटेड सिस्टम की वो कांस्टेंट होती है। It is commonly stated that the law of conversion of energy, कि जो आपकी एनर्जी का कन्वर्जन है वो एनर्जी आइदर बी क्रिएटेड और नॉर बी डिस्ट्रॉयड, कि आपकी जो एनर्जी होती है वो ना तो बनाई जा सकती है और ना ही ख़त्म की जा सकती है। सिर्फ आपकी एनर्जी का ट्रांसफ़र एक स्टेट से दूसरी स्टेट में हो सकता है और इसे हम क्या कहते हैं, फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics कहते हैं। तो गाइज ये था हमारा टॉपिक जिसमें कि हम लोगों ने, अ, अपना thermodynamic terms और स्टेट ऑफ सिस्टम के बारे में पढ़ा। प्यारे बच्चे, नेक्स्ट सेशन में हम लोग एप्लीकेशन को डिस्कस करेंगे कि कैसे आपके थर्मोडायनामिकली एप्लीकेशन सिस्टम को अफेक्ट करती हैं। तो चलिए अभी के लिए बस इतना ही। सेशन को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बने रहिए adda247 school के साथ। Thank you so much guys.